नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका। हम पढ़ रहे हैं hyperfine structure of spectral lines. एक टॉपिक हम ऑलरेडी हाइपरफाइन में कर चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे Isotopic Structure या आइसोटोपिक इफेक्ट। तो आगे बढ़ने से पहले मैं हल्का सा रिवाइज करा देता हूँ। हमने पढ़ा, हम जानते हैं कि हमारे पास कोई जो एनर्जी लेवल होता है, ठीक है ना, n is equal to suppose ये कितना है, टू है, ठीक है। तो हमने बाद में पढ़ा था कि ड्यू टू फाइन स्ट्रक्चर, है ना, हमने देखा कि जब हम हाईली रिजोल्व करते हैं, देखते हैं कि ये जो लेवल है ना, ये फर्दर स्प्लिट हो, हो, होता है, ठीक है ना। और इसके कई कारण थे, जिसको हम इस, इस स्प्लिटिंग को क्या बोलते हैं हम, फाइन स्ट्रक्चर, ठीक है, फाइन स्ट्रक्चर हम इसको बोलते हैं। तो इसके कई कारण हमने पढ़े थे, किस कारण से होता है, स्पिन ऑर्बिट स्प्लिटिंग होती है, स्पिन ऑर्बिट कपलिंग की वजह से ऐसा होता है। हमने पढ़ा था relativistic effect of kinetic energy of electrons, ये हमने पढ़ा था, डार्विन इफेक्ट हमने पढ़ा था, जिसकी वजह से ये स्प्लिटिंग होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फाइन स्ट्रक्चर। फिर हम, हम पाते हैं कि ये जो एनर्जी लेवल से फर्दर स्प्लिट होते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, हाइपर फाइन, क्या बोलते हैं, Hyperfine Structure, जिसको हम Hyperfine Structure बोलते हैं, ठीक है। अब ये किसके कारण होता है, ये होता है बेसिकली दो कारणों से। न्यूक्लियर इफेक्ट इसमें शामिल होता है। हमने पढ़ा था जब टोटल एंगुलर मोमेंटम इलेक्ट्रॉन का इंटरेक्ट करता है किसके साथ, Nuclear Spin के साथ, समझ में आया, तब Hyperfine Structure होता है। और दूसरा हम पढ़ेंगे आइसोटोपिक इफेक्ट। तो हम Nuclear Spin के कारण जो Hyperfine Structure स्प्लिटिंग होती है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पिछली क्लास में। आज हम पढ़ेंगे आइसोटोप इफेक्ट, ठीक है। अब बेसिकली देखो क्या Hyperfine Structure में स्प्लिटिंग होती क्या है, बेसिकली न्यूक्लियर इफेक्ट की वजह से ही होती है, समझ में आया। तो न्यूक्लियर इफेक्ट में एक तो Nuclear Spin आ जाता है, जिसको मैंने बताया अभी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। दूसरा आइसोटोपिक इफेक्ट। आइसोटोप क्या होते हैं, आइसोटोप्स वो एलिमेंट्स होते हैं जिनका मास नंबर डिफरेंट होता है, यानी एटॉमिक जो न्यूक्लियर मास होता है, सॉरी सपोज ये है मेरे पास, ठीक है। अब देखो इनका एटॉमिक नंबर तो सेम है, लेकिन इनका जो मास नंबर होगा वो दोनों का क्या होगा, डिफरेंट होगा। तो यानी न्यूक्लियर मास क्या है दोनों का, डिफरेंट है। तो न्यूक्लियर मास दोनों का न्यूक्लियर जो मास होता है दोनों का डिफरेंट होता है, तो न्यूक्लियर इफेक्ट ही होता है Hyperfine Structure, इस वजह से आइसोटोपिक इफेक्ट भी इसमें कंसीडर करते हैं, समझ में आया।
कोई दिक्कत है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो वही basically the splitting of spectral lines caused by mass difference, ठीक है ना, of atoms in an element is called isotope structure या Isotope Shift भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Isotope Shift भी इसको कहा जाता है। बस आप लोगों को इतना ध्यान रखना है। समझ में आ गई बात? कोई डाउट है तक? बहुत ज़्यादा सिंपल है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। आगे चलते हैं। तो देखो, these spectral lines are sometimes referred to as hyperfine structure. आप सोचो कि भी ऐसा क्या कभी कभी ऐसा क्यों बोलते हैं, है ना, ये Hyperfine Structure ही तो है। तो अब ध्यान से देखना, कुछ बुक्स में ना आइसोटोपिक इफेक्ट को Hyperfine Structure बोल दिया जाता है, लेकिन कुछ में नहीं बोलते हैं। तो हम मैं दोनों कंसेप्ट्स को आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, पढ़ाऊँगा ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो। अब ध्यान से देखना, तो जो हाइपर, Hyperfine Structure की स्प्लिटिंग होती है, जैसे मैंने बताया, हमने पहले क्या पढ़ा था, Nuclear Spin के केस में पढ़ा था, ठीक है ना। तो Nuclear Spin के केस में यदि Nuclear Spin जीरो है, क्या है, Nuclear Spin जीरो है, तो मैं Hyperfine Structure splitting observe नहीं होती। यदि Nuclear Spin जीरो है, ध्यान से रख सुनना, लेकिन हमें Hyperfine स्प्लिटिंग ऑब्जर्व हो रही है, तो देखो कंफ्यूज नहीं होना। देखो आई जीरो है तो Hyperfine स्प्लिटिंग Structure ऑब्जर्व नहीं होना चाहिए ना, लेकिन हमें ऑब्जर्व होता है। तो वो किस वजह से होता है, हमने पिछली क्लास में पढ़ा था ना, जब आई जीरो हो जाएगा तो mathematically Hyperfine Structure splitting nuclear spin के कारण नहीं होनी चाहिए, लेकिन हमने देखा कुछ एलिमेंट में जिसमें Nuclear Spin जीरो है उसमें भी Hyperfine Structure स्प्लिटिंग हमें ऑब्जर्व हो रही है, यानी फाइन स्ट्रक्चर को हाईली रिजोल्व करके देखते हैं तो फर्दर स्प्लिट हो रही है। तो वो किसकी वजह से होता है, वो आइसोटोपिक इफेक्ट की वजह से ही होता है। समझ में आ गया बात मैंने क्या बताया, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो इसी वजह से ये लिखा हुआ है, ठीक है ना, विद स्पिन। तो these spectral lines are sometime referred to as hyperfine structure but may be observed in an element with spin zero isotope, spin zero isotopes, even atomic and even atomic and mass number, ठीक है ना। समझ में आया कि भाई देखो इवन एटॉमिक और इवन मास नंबर यदि हो, इवन एटॉमिक नंबर और इवन मास नंबर यदि होगा तो आई क्या होना चाहिए, जीरो। तो Nuclear Spin के कारण जो Hyperfine Structure है वो जीरो होगा, लेकिन आइसोटोपिक इफेक्ट के कारण होगा, आइसोटोपिक इफेक्ट के कारण होगा, इसी वजह से इसको Hyperfine Structure बोल देते हैं। कोई डाउट है तो ठीक है। यदि मैं आपको देखो थोड़ा सा ध्यान से सुनोगे ना आप मेरे को, मैंने ना आइसोटो स्पेक्ट्रल लाइंस में स्प्लिटिंग ना ड्यू टू आइसोटोपिक इफेक्ट पिछले लेक्चर्स में भी कराया है। आप यदि जहाँ पे मैंने रिडरबर्ग कांस्टेंट वगैरह पढ़ाया था ना और ड्यूटेरियम वगैरह पढ़ाया था, हाइड्रोजन एंड ड्यूटेरियम, तो आप वहाँ पिछली क्लासेस में के लेक्चर्स को देखोगे ना, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पे ऑलरेडी है ये चीज़, वहाँ पे और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा, यहाँ पर भी समझ में आएगा ही आएगा। समझ में आया? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अभी देखो बेसिकली मैंने आपको क्या बताया, यही तो बताया है कि डिफरेंट आइसोटोप्स जो होते हैं ना, ये बात आप जानते हैं कि जो डिफरेंट आइसोटोप्स होते हैं सेम एटॉमिक नंबर होता है, और अरे एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उनमें, ठीक है ना, अलग-अलग होते हैं एक दूसरे से, जिसकी वजह से न्यूक्लियर मास क्या हो जाता है हमारे पास, डिफरेंट होता है। तो न्यूक्लियर मास किस चीज़ में एंटर करता है, रिडरबर्ग कांस्टेंट में ही तो होता है। अब जैसे रिडरबर्ग कांस्टेंट होता क्या है, आर ये इज इक्वल टू, ये मेरे पास एक मिनट, ठीक है, तो रिडरबर्ग कांस्टेंट मेरे पास ये होता है कि किसी भी न्यूक्लियर मास, ये कोई भी एटॉमिक मास हो गया, वो सॉरी न्यूक्लियर मास हो गया, ये Rydberg constant when nuclear mass is assumed infinity, one upon में वन प्लस ये मास ऑफ इलेक्ट्रॉन अपॉन में मास ऑफ डेट न्यूक्लियस। समझ में आया, ये होता है। तो इसमें मास ऑफ न्यूक्लियस एंटर कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो मास ऑफ न्यूक्लियस एंटर कर रहा है तो मास अलग-अलग होगा न्यूक्लियस का, तो रिडरबर्ग कांस्टेंट अलग-अलग आएगा। तो जब रिडरबर्ग कांस्टेंट अलग-अलग आएगा, हम जानते हैं क्या कि जिस पे स्पेक्ट्रल लाइन की वेवलेंथ होती है वो यही तो होती है, यही तो फॉर्मूला होता है। ये अलग-अलग आया तो सेम ट्रांजिशन के लिए, अब मैं क्या बता रहा हूँ आपको, सेम ट्रांजिशन के लिए ये मेरे पास एल क्या आएगा डिफरेंट, तो डिफरेंट स्पेक्ट्रल लाइन्स आ गई या नहीं आ गई, वही चीज़ है, समझ में आया। तो वही बात कह रहे हैं कि न्यूक्लियर मास जो होता है रिडरबर्ग कांस्टेंट में आता है, और डिफरेंट आइसोटोप्स के पास डिफरेंट रिडरबर्ग कांस्टेंट होगा, जिसकी वजह से सेम ट्रांजिशन में ना डिफरेंट वेव नंबर्स हमें मिलेंगे। अब एग्जाम्पल ले को देखो, अब बीटा लाइन के लिए यहाँ कंसिडर किया गया जिसका वेवलेंथ ये है, तो हमने दो आइसोटोप हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम लिया, ये किसका आइसोटोप है, हाइड्रोजन के ही तो हैं, तो पहले वाला तो मेरे पास ये हो गया, ठीक है ना, समझ में आया। और ये मेरे पास क्या हो गया, ड्यूटेरियम हो गया, ये सिंपली क्या हो गया मेरे पास, हाइड्रोजन हो गया। अब देखो हाइड्रोजन के लिए मैंने रिडरबर्ग कांस्टेंट निकाला और ड्यूटेरियम के लिए रिडरबर्ग कांस्टेंट निकाला, ठीक है। अब transition formula for this transition for Balmer series, और बाल्मर सीरीज अब देखो यही तो होता है हम हमारे पास वेवलेंथ निकालने का फॉर्मूला। तो अब यदि आप ध्यान से देखो तो बाल्मर सीरीज में क्या होता है, जब n इज इक्वल टू ये सपोज कितना है two, n is equal to ये कितना है थ्री, जब n is equal to two में आता है, ठीक है ना, समझ में आया? कहाँ से आएगा? थ्री से आ सकता है, n is equal to four से आ सकता है, है ना, n is equal to five से आ सकता है। यही तो होता है बाल्मर सीरीज। तो एक ट्रांजिशन हमने ले लिया हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम में, हमने n is equal to four से n is equal to two में ट्रांजिशन कराया है। फोर से हमने किस में ट्रांजिशन कराया? टू में। तो ये हाइड्रोजन के लिए निकाल लिया, ये ड्यूटेरियम के लिए निकाल लिया, ठीक है। दोनों का हमने क्या ले लिया? रेशियो। ये दोनों तो देखो कट जाएंगे रेशियो लेने पे, ये सिंपली हमारे पास आ गया, ठीक है ना। कंपोनेंट एंड डिविडेंड यहाँ पे सिंपली लगा देंगे हम R D minus R H, ये मान जानते हो ना, जैसे सपोज ए बी अपॉन में सी अपॉन में डी है तो हम क्या लिख सकते हैं, ए माइनस बी अपॉन में बी, यहाँ पे भी वही करना पड़ेगा, सी माइनस डी अपॉन में डी। तो सेम चीज़ मैंने यहाँ पे की है, ठीक है। कोई डाउट है? कुछ नहीं। अब देखो ये क्या है, वेवलेंथ है ना। अब वेवलेंथ ड्यूटेरियम की ज़्यादा होगी हाइड्रोजन से, क्यों होगी ज़्यादा, आप देख सकते हो। देखो ड्यूटेरियम का रिडरबर्ग कांस्टेंट ज़्यादा होगा, समझ में आया या नहीं आया, या कम होगा? ड्यूटेरियम का रिडरबर्ग कांस्टेंट ज़्यादा होगा तो उसकी वेवलेंथ हमारे पास क्या आएगी, कम आएगी। समझ में आया? वेवलेंथ क्या आएगी, कम आएगी। देखो इसी वजह से देखो इसकी वेवलेंथ कम आएगी, नेगेटिव साइन इसीलिए शो हो रहा है यहाँ पे। तो कुछ नहीं करना, ये डेल है, लैम्डा डेल हमारे पास है, इसको हम सिंपली इधर लेके चले गए, ये आ गया। वैल्यूज हमने पुट कर दी, हाइड्रोजन का हमने ऊपर में दिखाया था आपको इसका वैल्यू, सिंपली ये रखा और ये आ गया, तो डिफरेंस आ गया है ना। वेवलेंथ में क्या आ गया, डिफरेंस हमने आ गया कि आइसोटोप की वजह से। देखो है, है तो दोनों हाइड्रोजन, कोई सोचेगा यार हाइड्रोजन ही तो है तो एक ही वेवलेंथ आना चाहिए, लेकिन हमें कितना मिल रहा है, दो वेवलेंथ मिल रहा है, और हमने उन दोनों वेवलेंथ का डिफरेंस भी निकाल लिया। तो ये जो ये किसकी वजह से आ रहा है, आइसोटोपिक इफेक्ट ही तो है, ये हाइपरफाइन स्प्लिटिंग ही तो हो रही है। समझ में आया? यदि न्यूक्लियर मास नहीं होता तो एक ही लाइन मिलती, अब न्यूक्लियर मास है तो हाई एक ही लाइन मिलती, लेकिन जब रिजोल्व मतलब हाईली रिजोल्व इंस्ट्रूमेंट से देखा हमने, देखा कि उसके अंदर दो लाइन दिखाई दे रही है, तो पता चला ये दो लाइन जो है आइसोटोप की वजह से आ रही है, है ना, जिसको हमने अभी ऊपर एक्सप्लेन किया। तो ये अल्फा बीटा गामा सिग्मा ये सभी के लिए ऑब्जर्व्ड है, ये कैलकुलेटेड है। समझ में आया? ठीक है। तो ये डिफरेंस हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, ये एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया कि इस तरीके से हमारे पास है। तो मैंने समझ में आया या नहीं आया? तो थोड़ा थोड़ा सा बस आपको ध्यान रखना है। तो many cases of isotopic shift are not as simple as that for hydrogen. Hydrogen के लिए तो देखो बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, है ना, क्योंकि देखो हम बहुत सी चीज़ों को ना सिंप्लीफाइड करते हैं, एजम्पशन लेते हैं। हम एजम का न्यूक्लियर इफेक्ट, न्यूक्लियर ही तो इफेक्ट ही तो पढ़ा था हमने, न्यूक्लियस को हमने क्या माना, हमने क्या एज्यूम किया एक स्फेयर एज्यूम किया या नहीं है क्या, एक परफेक्ट स्फेयर हमने एज्यूम करके किया, ठीक है, एक परफेक्ट स्फेयर है जिसमें जो स्पिन कर रहा है, है ना, यदि उसका स्पिन जीरो भी है तब भी हमारे पास क्या आ रहा है, Hyperfine Structure आ रहा है। तो वो किसकी वजह से होगा, जो न्यूक्लियस को हमने परफेक्ट एज्यूम किया वो डिफरेंट मासेस के हैं, समझ में आया नहीं, दो तीन एलिमेंट के आइसोटोपिक है, तो ये चीज़ है। तो लेकिन हाइड्रोजन के केस में थोड़ा सा सिंपल है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ ध्यान रखना, रेयर अर्थ और हैवियर एटम, क्योंकि जितना ज़्यादा हैवी होता जाएगा ना, ज़रूरी नहीं उतना परफेक्ट स्फेयर हमारे पास मिले। जो Isotopic Shift में मेन कंट्रीब्यूशन होता है ना, वो जर मास के कारण नहीं होता, मतलब होता तो है, is not due to a difference in mass but due to a change in nuclear radius. Nuclear radius के कारण, and nuclear radius with mass and deviation of nuclear magnetic field from being purely a Coulombic one. हम तो परफेक्ट स्फीयर मान के चलते हैं ना, और मान के चलते हैं कि कोलम्बिक मैग्नेटिक फील्ड होगा, एक स्फीयर है उसके चारों तरफ उसका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा न्यूक्लियर जो प्रोड्यूस कर रहा है कोलम्बिक होगा, समझ में आया। और तो इस तरीके से हम इस तरीके एज्यूम करते हैं, जैसे हमने ऊपर निकाला ना, तो ये है। लेकिन वो मास पर ही नहीं डिफर निर्भर करता है Isotopic Shift. Isotopic Shift जो है रेयर अर्थ और हैवी एटम्स में, ध्यान से सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, रेयर अर्थ और हैवी एटम्स में it is due to the change in nuclear radius and deviation of the nuclear magnetic field being purely a Coulombic one. Example नीचे दिया हुआ है, अब देखो जैसे इसका 150 है, ये 152 है, तो देखो shift is double that of इससे, समझ में आया नहीं है, मतलब इसमें जो न्यूक्लियर वो Isotopic Shift जो होती है, जो डेल लैम्डा है, इसमें ज़्यादा है इससे, समझ में आया मैं क्या कह रहा हूँ। अब सोचो देखो इसमें तो हैवी न्यूक्लियस होना चाहिए ना, देखो यहाँ पे क्या है 152 है या 154 है, तो हम तो ऑलरेडी हमने भी पढ़ा क्या था, हमने पढ़ा था न्यूक्लियर मास में डिफरेंस की वजह से डेल लैम्डा होता है। तो यहाँ तो न्यूक्लियर मास जो में न्यूक्लियर मास हैवी है, तो यहाँ शिफ्ट ज़्यादा होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ 150 है, यहाँ 152 ही है मात्र। तो इस वही मैं बता रहा हूँ, it it Isotopic Shift जो है ना, main contribution is not due to difference in mass. Main contribution जो होता है मास के कारण डिफरेंस में नहीं होता है, रेयर अर्थ और हैवी एटम्स में किसके कारण होता है, न्यूक्लियर रेडियस में चेंज होता है, और न्यूक्लियर मैग्नेटिक फील्ड कोलम्बिक नहीं होता प्योरली। समझ में आया?
ठीक है, तो यूजुअल इंक्रीज नहीं होता, जैसे यूजुअल होना चाहिए ना, इसमें ज़्यादा होना चाहिए था, लेकिन ऐसे समझ में आया, usual increase is not from, हाँ इससे यूजुअल इंक्रीज नहीं है ना, इसमें ज़्यादा होना चाहिए था, इसमें कम होना चाहिए था, हम यहाँ लिखते हैं, लेकिन इसमें तो डबल आ रहा है डेल लैम्डा। कोई डाउट है यहाँ तक? ठीक है, हो सकता है थोड़ा सा आपको समझ में ना भी आया हो, है ना, अजीब सा टॉपिक लगा हो, तो एक दो बार आप दूसरी बार पढ़ोगे तो डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा। एक नोट मैं आपको ये बता दूं, ये CSIR का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, मैंने बाद में इसमें ऐड किया था। देखो जो बिस्मिथ होता है ना, उसका एक ही आइसोटोप होता है, ठीक है ना, लेकिन उसके पास छः हाइपरफाइन कंपोनेंट्स होते हैं। तो ये पूछा जाता है बिस्मिथ जो होता है ना, उसका एक ही आइसोटोप होता है, बिस्मिथ का कितना आइसोटोप होता है, एक, तो उसमें हाइपरफाइन कंपोनेंट्स कितने हैं उसके, छः हैं, मात्र छः हैं। Thus another thing that nuclear spin is also involved in hyperfine structure. अब देखो मैं ऐसे क्या, देखो जब आइसोटोप ही एक ही है, मतलब एक ही एग्जिट कर रहा है, यही है इसका, अब ये एक ही तो एलिमेंट हुआ, समझ में आया या नहीं आया, ठीक है ना। अब इसका कोई दूसरा आइसोटोप नहीं है, खाली एक ही है, ये अकेला है, तो Isotopic Structure तो नहीं है इसमें, तो Isotopic Structure नहीं है तो Hyperfine Structure भी नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं है, Hyperfine Structure होता है। अब वो किसके कारण होगा फिर, वो Nuclear Spin के कारण होगा। समझ में आ गई बात, ठीक है। यदि एक ही आइसोटोप है तो उसमें दो तीन आइसोटोप नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, Isotopic Structure तो नहीं होगा ना, तो फिर Hyperfine Structure किसकी वजह से हो रहा होगा उसमें, उसमें Nuclear Spin की वजह से हो रहा होगा। और यदि Nuclear Spin यदि जीरो है तो किसकी वजह से हो रहा होगा Hyperfine Structure, Isotopic Shift की वजह से। समझ में आ गई बात, ठीक है, कोई डाउट है तो अगला टॉपिक हम इंटेंसिटी रेशियो वगैरह पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।